नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में हो रहे उपचुनाव के संदर्भ में आज हम सिमरी बख्तियारपुर विधानसभा सीट की बात करेंगे। खगड़िया संसदीय क्षेत्र में आने वाला यह विधानसभा सीट jdu विधायक दिनेश चंद्र यादव के सांसद बन जाने की वजह से खाली हुई है। चूंकि यह सीट jdu के पास थी, इसलिए एनडीए के सीट बंटवारे में यह सीट jdu के ही पास रह गई और jdu ने यहां से अरुण कुमार यादव को अपना उम्मीदवार बनाया है। अरुण कुमार यादव यहां से 2010 विधानसभा चुनाव में jdu के टिकट पर कांग्रेस के महबूब अली कैसर को 18,842 वोटों से हराकर चुनाव जीत चुके हैं। हालांकि दिनेश चंद्र यादव के ही 15वीं लोकसभा चुनाव में सांसद बन जाने और सीट खाली होने की वजह से हुए 2009 की इस सीट पर उपचुनाव में कांग्रेस के महबूब अली कैसर से अरुण कुमार चुनाव हारे थे। 2015 में जब jdu, rjd और कांग्रेस महागठबंधन बना चुनाव लड़े तो ये सीट jdu के पास ही रही और jdu ने 2014 लोकसभा चुनाव हार चुके दिनेश चंद्र यादव को फिर से उम्मीदवार बनाया और वे एक बार फिर यहां से चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचे। उन्होंने एनडीए के लोजपा प्रत्याशी यूसुफ सलाहुद्दीन को 37,806 वोटों से हराया। अब जबकि वे 2019 लोकसभा चुनाव में मधेपुरा के सांसद बन चुके हैं तो एक बार फिर अरुण कुमार यादव को jdu ने टिकट दिया है। महागठबंधन की बात की जाए तो महागठबंधन में शामिल विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी यहां से अपना उम्मीदवार उतारना चाहते थे। उनका कहना था कि सिमरी बख्तियारपुर खगड़िया लोकसभा में आता है और 2019 लोकसभा चुनाव में एनडीए के खिलाफ बिहार में बने महागठबंधन में ये सीट उनकी पार्टी के खाते में थी, जिस पर उन्होंने खुद चुनाव लड़ा था। इस तरह सिमरी बख्तियारपुर विधानसभा सीट गठबंधन धर्म के अनुसार उनकी पार्टी के अधिकार क्षेत्र में आता है, परंतु राजद ने महागठबंधन के नेताओं से बात किए बिना zafar Alam को यहां से उम्मीदवार घोषित कर दिया, जिससे नाराज विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी ने भी इस सीट से सहरसा के पार्टी जिलाध्यक्ष दिनेश निषाद को उम्मीदवार बनाया है और जीतन राम मांझी, जो कि खुद नाथ नगर सीट को लेकर राजद से नाराज चल रहे हैं, उन्होंने भी वीआईपी पार्टी के उम्मीदवार को सहयोग देने की घोषणा कर दी है। महागठबंधन के बिखराव का फायदा jdu और एनडीए को कितना मिलता है ये तो 24 अक्टूबर को मतगणना के बाद पता चल ही जाएगा, लेकिन इतना तो निश्चित है कि इस सीट पर एनडीए प्रत्याशी काफी मजबूत दिख रहे हैं। साथ ही ये भी कहा जा सकता है कि वीआईपी पार्टी के लिए ये चुनाव 2020 में होने वाले विधानसभा चुनाव में उसकी भूमिका के साथ ही महागठबंधन का अगले विधानसभा चुनाव में दायरा क्या होगा इसे भी स्पष्ट कर सकता है। यह उपचुनाव महागठबंधन के लिए संक्रमण काल की तरह है, जिसमें हर किसी भी पार्टी को महागठबंधन धर्म को निभाना है, जिसमें वह अब तक तो सफल होते नहीं दिख रहे हैं। महागठबंधन में वर्तमान में जो स्थिति बन रही है उससे तो यही लगता है कि जिस मजबूती के लिए महागठबंधन बना था अब वही उसकी कमजोरी बनती दिख रही है। यही स्थिति 2020 के विधानसभा चुनाव तक रही तो महागठबंधन पूरी तरह से बिखर जाएगा एवं शायद जनता के सामने नीतीश कुमार का एक बेहतर और मजबूत विकल्प नहीं दिख पाएगा जिस पर वे विचार कर सके। दोस्तों, आप देख रहे थे Bihari news. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, किसी भी अपडेट को तुरंत पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।